We solve exercise question 2.5. A parallel plate capacitor with air between the plate has capacitance 8 picofarad. एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बनाओगे बेटा, ठीक है, एक प्लेट पे कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, और दूसरे प्लेट पे नेगेटिव। इन दोनों प्लेट के बीच का डिस्टेंस कितना, डी, और इस प्लेट का एरिया कितना बेटा, ए, और इसमें एयर फील्ड है दैट इज एप्सिलॉन नॉट। तो इसके कैपेसिटेंस का फॉर्मूला आपको पता है epsilon naught A by D, और इस कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी है बेटा, 8 पिको फेरेड है, और एक पिको का मतलब होता है 10 की power minus twelve. What will be the capacitance if the distance between the plate is reduced by half? ये तो इनिशियल सिचुएशन है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग फाइनल सिचुएशन क्या होगी कि जो ये आपके पास पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, इनके बीच जो डिस्टेंस है उसको हाफ कर दिया जाता है। इसका मतलब कि अब ये जो नई डिस्टेंस होगी, जिसको मैं क्या लिखता हूँ, डी डैश, ये इनिशियल डिस्टेंस का क्या हो गया बेटा, हाफ हो गया। And the space between them is filled with a substance of dielectric constant 6। पहले इसमें एयर फील्ड थी, अब क्या हुआ है, इसके अंदर बेटा एक डाइलेक्ट्रिक फील्ड कर दिया गया, ये डाइलेक्ट्रिक एप्सिलॉन आर, या जिसको आप स्मॉल के से भी रिप्रेजेंट करते हो बेटा, इसकी वैल्यू कितनी है, 6 है आपके पास, ठीक है। प्लेट का एरिया अभी भी वो है। तो अब what will be the capacitance, new capacitance कितना होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। न्यू कैपेसिटेंस मान लेते हैं बेटा सी डैश, तो वो कितना होगा, जब कंप्लीटली फिल्ड होता है तो फॉर्मूला होता है epsilon naught epsilon R, area A upon distance. Distance कितनी है बेटा, डी बाई टू, ठीक है। इसको लिख सकते हैं बेटा कितना, 2 ऊपर चला जाएगा, 2 epsilon R epsilon naught A by D. इतनी सी बात क्लियर है। Epsilon naught A by D की वैल्यू कितनी है बेटा, 8 पिको फेरेड, तो 2 एप्सिलॉन आर की वैल्यू 6 मल्टीप्लाई में कितना बेटा, 8 पिको फेरेड, 6 टू जा 12 और 12 एट जा कितना होता है बेटा, 96। तो सी डैश की वैल्यू आ जाएगी बेटा 96 pico farad. It's your answer.